रोज सुबह उठते हुए केवल एक बार बोले ये मंत्र, बनने लगेंगे बिगड़े काम और तरक्की के सभी रास्ते खुलने लगेंगे और धन लाभ आपको मिलता चला जाएगा। तो कौन सा वो मंत्र है जिसे बोलना चाहिए? मान्यता है कि हथेलियों में माँ लक्ष्मी, माँ सरस्वती के साथ सृष्टि के पालनहार भगवान विष्णु वास करते हैं, इसलिए सुबह उठते ही सबसे पहले इस मंत्र को बोलना चाहिए। कहा जाता है कि अगर दिन की शुरुआत अच्छी हुई तो पूरा दिन अच्छा जाता है। व्यक्ति के कर्म फल ही उनके जीवन को निर्धारण करता है। शास्त्रों के अनुसार व्यक्ति को दिन की शुरुआत देवी देवताओं का ध्यान करके करनी चाहिए। इसके साथ ही स्नान करने के बाद साफ सुथरे कपड़े धारण करने के बाद ही अन्य कार्य करने चाहिए। अधिकतर लोग इन नियमों का पालन करते हैं, लेकिन इन नियमों में से सबसे ज़रूरी एक नियम है जिसे सुबह उठते ही सबसे पहले करना चाहिए। मान्यता है कि सुबह उठकर दोनों हाथों को जोड़ अपनी हथेली को देखते हुए एक मंत्र बोलना चाहिए। ऐसा करने से व्यक्ति का पूरा दिन अच्छा जाता है। इसके साथ ही जीवन के हर कष्ट से छुटकारा मिल जाता है और सुख समृद्धि की प्राप्ति होती है। आइए जानते हैं कि सुबह उठकर किस मंत्र का जाप करना चाहिए। शास्त्रों के अनुसार व्यक्ति सुबह उठते ही सबसे पहले अपनी हथेलियों को एक साथ जोड़कर दर्शन करे। इसके साथ ही इस मंत्र का उच्चारण करें। आप चाहे तो इस मंत्र को एक बार या फिर अधिक बार उच्चारण कर सकते हैं। सुबह इस मंत्र का जाप करना चाहिए। ये मंत्र इस प्रकार से है। कराग्रे वसति लक्ष्मी, कर मध्य सरस्वती, कर मूले तु ब्रह्मा, प्रभाते कर दर्शनम। इस मंत्र का अर्थ है कि हथेलियों के अग्रभाग में माँ लक्ष्मी, मध्य भाग में देवी सरस्वती और मूल भाग में भगवान गोविंद यानी विष्णु जी का निवास, उनकी सुबह के समय दर्शन करने चाहिए। इस मंत्र को पढ़ने से धन की देवी लक्ष्मी, ज्ञान की देवी सरस्वती और सृष्टि के पालनहार भगवान विष्णु जी की विशेष कृपया दृष्टि प्राप्त होती है और जीवन में खुशियाँ बनी रहती है। आइए जानते हैं कि सुबह उठकर इस मंत्र को किस प्रकार से बोलना चाहिए। सुबह उठते ही बिस्तर में बैठे ही बैठे अपनी दोनों हथेलियों को जोड़कर खुली किताब की तरह कर ले। इसके बाद इस श्लोक को बोले। इस श्लोक का उच्चारण करने के बाद हथेलियों को अपने मुंह पर अच्छी तरह से फेर ले। ऐसा करने से आपके शरीर में सकारात्मक ऊर्जा का प्रभाव बढ़ जाएगा। आइए जानते हैं कि ज़मीन पर पैर रखने से पहले कौन सा काम करना चाहिए। इस मंत्र को बोलने के बाद बिस्तर से ज़मीन यानी धरती पर पैर रखते ही धरती को छुए, क्योंकि धरती माँ हमारा भार उठाती है। इसके साथ ही आप चाहे तो श्लोक का पाठ कर सकते हैं। जय माँ लक्ष्मी।